माधव, किसका चित्र बना रहे हो?
मैं घोड़ा का चित्र बना रहा हूँ।
घोड़ा नहीं, घोड़ा बोलते हैं, लेकिन चेहरे से तो गधा लग रहा है।
मैंने गधा नहीं बनाया।
फिर गलत, इसे गदा नहीं गधा बोलते हैं।
देखा आपने, माधव सही शब्दों को गलत तरीके से बोल रहा है। ये वर्तनी की अशुद्धि है। उनको पहले जाने कि वर्तनी किसे कहते हैं। किसी शब्द में कौन-कौन से वर्ण आने पर वह सही होता है और वह कब गलत हो जाता है, इसके लिए उसके सही रूप का ज्ञान जरूरी होता है। शब्दों का यही रूप वर्तनी कहलाता है। शब्दों में वर्णों के सही क्रम को वर्तनी कहते हैं। क धन म धन ल कमल, कमल खिलता है। वर्णों से शब्द बनता है, शब्दों से वाक्य बनता है और वाक्यों से भाषा बनती है। इसलिए भाषा की शुद्धि के लिए शब्दों में शुद्ध यानी सही वर्तनी का ज्ञान जरूरी है। आइए वर्तनी की कुछ सामान्य अशुद्धियों के बारे में जानें। अशुद्ध शुद्ध शब्द। समय समय। आशीर्वाद आशीर्वाद। कवि कवि। मेहमान मेहमान। क्योंकि क्योंकि। मछली मछली। बारात बारात। दीवार दीवार। क्रिया क्रिया। संज्ञा। परीक्षा परीक्षा। अच्छाई अच्छाई। रुपया रुपया। गृह कार्य गृह कार्य। पत्नी पत्नी। अनुच्छेद अनुच्छेद। इसलिए इसलिए। दीपावली दीपावली। आवाज आवाज। बीमारी बीमारी। वर्तनी के अलावा वाक्यों में शब्दों के लिंग, वचन आदि के गलत प्रयोग से भी वाक्य अशुद्ध हो जाते हैं। वाक्य कैसे अशुद्ध यानी गलत होते हैं और उनसे हमारी भाषा कैसे अशुद्ध हो जाती है, इसके कुछ उदाहरण देखिए। अशुद्ध वाक्य, शुद्ध वाक्य। अभी पढ़ ही लो, अभी पढ़ लीजिए। इधर आइयो, इधर आइए। सड़क में मत खेलो, सड़क पर मत खेलो। दादाजी घूमने गया, दादाजी घूमने गए। मैं कल घूमने जाएगा, मैं कल घूमने जाऊंगा।
मेरे को पढ़ना है, मुझे पढ़ना है। मुझे काटकर अमरूद खाना है, मुझे अमरूद काटकर खाना है। मुझे रविवार के दिन छुट्टी है, मेरी रविवार को छुट्टी है या रविवार को मेरी छुट्टी है। हमें तेरे घर आना है, हमें तुम्हारे या आपके घर आना है। पेड़ में फल लगे हैं, पेड़ पर फल लगे हैं। आइए इन वाक्यों पर विशेष ध्यान दें। एक वचन, लड़का खेल रहा है, एक वचन। लड़का खेल रहे हैं, एक वचन, गलत, बहुवचन। लड़के खेल रहे हैं, बहुवचन। लड़के खेल रहा है, बहुवचन, गलत। समझिए, हिंदी में आदर देने के लिए संज्ञा एक वचन होने पर भी क्रिया बहुवचन होती है। उदाहरण, पिताजी आए, आदरार्थ बहुवचन, संज्ञा क्रिया एक वचन बहुवचन। ये भी समझिए, लड़के पढ़ रहे हैं, बहुवचन। पिताजी पढ़ रहे हैं, आदरार्थ बहुवचन। याद रखें, शब्दों में वर्णों के सही क्रम को वर्तनी कहते हैं। शब्दों में वर्णों का क्रम गलत होने से वर्तनी अशुद्धि होती है। लिंग, वचन आदि के गलत प्रयोग से भी वाक्य अशुद्ध हो जाते हैं। वाक्य शुद्ध एवं व्याकरण के नियमों के अनुसार होने चाहिए।